बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ninth class mathematics chapter number four exercise four point one और क्वेश्चन नंबर फाइव का छठा यानी कि लास्ट वाला पार्ट जो है बेटा इस क्वेश्चन का, जिसमें हमें डाटा क्या दिया हुआ है one over x minus one minus one over x plus one minus two over x square plus one और माइनस फोर ओवर एक्स की पावर फोर माइनस वन। इसको बेटा आपने सॉल्व करना है एल सी एम लेके और इसका आंसर निकालना है। तो सबसे पहले ये देखिए, अगर कहीं पे कोई फार्मूला लग रहा है तो हम पहले फार्मूला अप्लाई करेंगे। ये है आपके पास one over x minus one, इसको एज it is लिखा, उसके बाद माइनस ये वाला one over x plus one, इसको भी ऐसे लिखा। नेक्स्ट बेटा हमारे पास है minus two over x square plus one, इसको भी ऐसे लिखा, माइनस ये बेटा फोर ओवर, यहाँ पे आपके पास ये जो वैल्यू है बेटा x की पावर फोर माइनस वन, इसको अगर हम यहाँ पे देखें इसका फार्मूला हमारे पास बनता है x की पावर फोर को x की पावर टू के ऊपर टू लिखा और माइनस वन, और वन के ऊपर अगर हम बेटा टू पावर लगा लें तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वन की पावर जितनी मर्ज़ी ले लें वो वन ही रहता है। तो ये बेटा आपके पास इसको हमने इस तरह लिख लिया। अब ये देखिए एक रकम ये है, इसका भी ऊपर स्क्वायर है, दूसरी रकम वन है और उसका भी ऊपर स्क्वायर है। अब दो रकमों का स्क्वायर हो बेटा तो आप क्या करते हैं, फार्मूला होता है एक दफ़ा दोनों रकमों को प्लस में लिख ले, ये पहली रकम ये लिखी प्लस दूसरी रकम, और एक दफ़ा मल्टीप्लाई माइनस में लिख ले। तो अब बेटा यहाँ पे आपने ये देखा कि इसकी जगह आपके पास क्या आ गया, एक्स स्क्वायर प्लस वन और एक्स स्क्वायर माइनस वन। उसके बाद नेक्स्ट बेटा यहाँ पे आपके पास one over x minus one को एज it is लिखा, minus one over x plus one को भी ऐसे लिखा, minus two over x square plus one, इसका कोई फार्मूला नहीं है, इसको भी बेटा आपने ऐसे ही लिख दिया, माइनस फोर ओवर। अब बेटा ये एक्स स्क्वायर प्लस वन का कोई फार्मूला नहीं है, इसको ऐसे लिखा, लेकिन ये जो x minus one है, एक्स स्क्वायर माइनस वन, इसका बेटा फार्मूला है वन के ऊपर अगर स्क्वायर लगा लें तो ये दो रकमों का स्क्वायर दरमियान में माइनस है तो एक दफ़ा इनको प्लस और एक दफ़ा माइनस लिख दिया। अब ये बेटा इसका फार्मूला लग गया है। अब इनका लेते हैं एल सी एम। अब एल सी एम के लिए बेटा हमने क्या किया, जो नीचे वाली वैल्यू है सारी लिख ली, एक एक्स माइनस वन लिखा, फिर एक्स प्लस वन लिखा बेटा ये वाला, फिर एक्स स्क्वायर प्लस वन लिखा, उसके बाद एक्स स्क्वायर प्लस वन ये लिखा गया है, एक्स प्लस वन भी लिखा गया है और एक्स माइनस वन वो भी लिखा गया है। ठीक हो गया। अब बेटा ये सारी वैल्यूज़ जो हैं वो नीचे हमने लिख ली हैं, कोई रिपीट वैल्यू नहीं करनी। अब ये जो आंसर आया है पहले इस सारे को डिवाइड करना है इस वाले पे, तो इससे ये वाला कट जाएगा, बाकी ये दो बचेंगे बेटा, और इनको आपने ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई कर देना है। तो वन के साथ बेटा क्या आ जाना है, एक एक्स प्लस वन आ जाना है और एक एक्स स्क्वायर प्लस वन आ जाना है।
यानी किस तरह से करना है, ये जो नीचे वाली वैल्यू है इसको आपने यहाँ पे ये रफ में लिखना है x plus one, x minus one और एक्स स्क्वेयर प्लस वन। इन सब को बेटा लिखा और डिवाइड इस पे करना है एक्स माइनस वन पे। तो जब x minus one पे किया तो ये इससे कट गया, तो बाकी x plus one और एक्स स्क्वेयर प्लस वन आ गया। वो जो आ गया बेटा उसको आपने मल्टीप्लाई कर दिया इस ऊपर वाले के साथ, फिर माइनस इस वन के साथ बेटा जब आप इसको डिवाइड सारे को इस पे करेंगे x plus one पे, तो x plus one इससे कट जाएगा, बाकी ये और ये दो बच जाएंगे x minus one और एक्स स्क्वेयर प्लस वन, उनको इस ऊपर वाले वन से कर देंगे x minus one और एक्स स्क्वेयर प्लस वन को। उसके बाद माइनस टू। अब बेटा इन तीनों वैल्यूज़ को जब आप डिवाइड इस पे करोगे तो ये इससे कट जाएगा, बाकी ये दोनों वैल्यूज़ जो है इसके साथ टू के आ जाएंगी, x plus one और x minus one. जैसे कि बेटा हमने ये वाला किया है, सारे ऐसे करने हैं। फिर इस वैल्यू को डिवाइड इस पे करेंगे तो ये सारी की सारी इनसे कट जाएंगी, कुछ नहीं बचेगा, तो ऊपर जो है फोर वो वैसे का वैसे आ जाएगा। अब बेटा नेक्स्ट स्टेप हमने क्या करना है, हमारे पास यहाँ पे जो नीचे वैल्यू है उनको तो ऐसे ही लिख देना है आपने, x minus one, x plus one और एक्स स्क्वेयर प्लस वन। और ऊपर बेटा ये वाली रकम इससे मल्टीप्लाई, वन लिखे ना लिखे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। x को x के स्क्वेयर से मल्टीप्लाई करेंगे तो x की पावर तीन, फिर x को वन से करेंगे तो x आ जाएगा, फिर बेटा वन को x square से करेंगे तो आपके पास x square आ जाएगा, और फिर वन को वन से करेंगे तो वन ही रहेगा। पहले आपने इस वैल्यू को दोनों से मल्टीप्लाई किया, फिर इस वन को दोनों से मल्टीप्लाई किया। अब बेटा माइनस ये वाली जो रकम है इसको वन को लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब बेटा इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, इधर मैं ब्रैकेट लगाने लगा हूँ वो इसलिए क्योंकि ये माइनस है, इसने बाद में अंदर वाले साइन चेंज करने हैं। तो अब x को x square से किया तो x की पावर थ्री, फिर x को प्लस वन से किया तो x आ गया, फिर बेटा इस माइनस वन को x square से किया तो माइनस एक्स स्क्वेयर आ गया, और फिर माइनस वन को आपने वन से किया तो ये माइनस का वन आ गया। उसके बाद ये माइनस टू ऐसे लिखा, और ये बेटा जो x plus one और x minus one है ये एक्स स्क्वेयर माइनस वन होता है, ये हमने पीछे कई क्वेश्चन में किया है। एक्स स्क्वेयर माइनस वन जो है एक दफ़ा प्लस और एक दफ़ा माइनस, और ये माइनस का फोर भी हमने वैसे ही लिख लिया। नेक्स्ट बेटा अगला स्टेप जो होगा उसमें हम क्या करेंगे, अब ऊपर वाली जो वैल्यू है हमारे पास एक है x की पावर थ्री, फिर है x की पावर टू ये वाली, फिर ये x, और फिर ये प्लस वन, इन चारों को बेटा लिखा माइनस ये x की पावर थ्री, फिर ये माइनस इस प्लस को माइनस कर देगा x, फिर ये माइनस इस माइनस को प्लस कर देगा एक्स स्क्वेयर, और फिर ये माइनस इस वन को क्या कर देगा, प्लस कर देगा। उसके बाद बेटा नेक्स्ट माइनस टू को एक्स स्क्वेयर से किया तो टू एक्स स्क्वेयर आ गया, फिर ये माइनस और ये माइनस क्या हो गया, प्लस टू को वन से किया तो टू और ये माइनस का फोर एज it is आ गया। और नेक्स्ट बेटा नीचे जो वैल्यू है वो वैसे लिख लें, ये x minus one, x plus one और साथ क्या है एक्स स्क्वेयर प्लस वन। अगला स्टेप बेटा जो इसके बाद होगा नेक्स्ट वाला, उसमें क्या आएगा आपके पास, उसमें ये देखें ये x की पावर थ्री ये वाला जो है ये प्लस का और ये माइनस का कट गया। उसके बाद बेटा ये x plus का और ये वाला x minus का ये भी कट गया। उसके बाद ये एक एक्स स्क्वेयर है और ये एक एक्स स्क्वेयर है, x square plus x square कितने हो गए टू एक्स स्क्वेयर, और ये माइनस के टू एक्स स्क्वेयर है तो इसका मतलब ये माइनस के टू और ये दोनों प्लस के ये भी कट गए। उसके बाद बेटा क्या रह गया आपके पास, one plus one two plus two four और फोर माइनस फोर यानी ये भी सारे कट गए, तो क्या रह गया कुछ नहीं, ज़ीरो आ गया। और ज़ीरो के नीचे बेटा वो value x plus one, x minus one और एक्स स्क्वेयर प्लस वन, इन तीनों को ऐसे ही लिख दिया। अब अगला स्टेप देखें बेटा, जब ऊपर आपके पास क्या आ गया है, ज़ीरो आ गया है, ज़ीरो के नीचे जो मर्जी वैल्यू हो वो किसके इक्वल होती है, ज़ीरो के। तो इसका आंसर बेटा आपका क्या आ गया इस क्वेश्चन का, ज़ीरो आ गया है। ये बेटा आपका जो क्वेश्चन नंबर फाइव का लास्ट वाला छठा पार्ट था वो भी हमने कंप्लीट कर लिया एक्सरसाइज फोर पॉइंट वन का। तो बेटा अगर इसमें किसी जगह से आपको समझ नहीं आई तो आपने बेटा स्क्रीन पे मेरा नंबर है, मुझे कॉल या मैसेज करके पूछ लेना या कमेंट्स में पूछ लेना, मैं इंशाल्लाह आपके जो है क्वेश्चन का जवाब दूंगा। ये बेटा जो है ये रफ़ काम है, इसको आपने नहीं करना है, इसको आप जहाँ पे मर्ज़ी कर सकते हैं, ये क्वेश्चन का हिस्सा नहीं होता, क्वेश्चन आपने ये वाला इसी तरह से जो है वो सॉल्व करना है। अल्लाह हाफिज़, खुश रहे।